वीडियो शुरू करने से पहले हम आपको बता दें कि अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इस तरीके से, और साथ में यहाँ पर बेल के बटन पर क्लिक कीजिए जिससे कि आपको नए वीडियोस के अपडेट्स मिल पाए।
नमस्कार दोस्तों, मैं विजय आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके चैनल न्यू गैजेट्स में। और ये वाला मॉडल है Samsung Galaxy J7 Pro, जिसके हम बात करने वाले हैं कुछ हिडन फीचर की कि इसमें क्या-क्या हिडन फीचर आपको जो है देखने को मिल सकते हैं। और इसके अलावा मैं बात करता हूं यहाँ पर जो है हम J7 Pro के अनबॉक्सिंग और इसका J7 में साथ में कंपेरिजन हम ऑलरेडी कर चुके हैं। और अभी तक अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आपको आई बटन पर लिंक मिल जाएगा या फिर डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा जहाँ से आप वो वीडियो देख सकते हैं। तो करते हैं इसके कुछ हिडन फीचर की बात और हम देखते हैं कि यहाँ पर जो है क्या-क्या हिडन फीचर आपको जो है देखने को मिलने वाले हैं। तो नंबर वन फीचर की बात करते हैं तो वो है social camera. social camera एक हिडन फीचर नहीं है। social camera को सैमसंग ने बहुत हाईलाइट किया है कि ये social camera बहुत काम की चीज़ है, बहुत काम की चीज़ है। लेकिन हम social camera की इंटरनल में जाते हैं कि वो उसमें क्या है, उसमें क्या हिडन फीचर है। तो सबसे पहले हम उसकी बात कर लेते हैं सोशल कैमरे के इंटरनल फीचर्स की। जैसे ही आप कैमरा ऑन करते हैं तो यहाँ पे आपको शेयरिंग का ऑप्शन मिलता है, जहाँ से आप क्लिक करते हैं तो आपको मिलता है social camera. मतलब ये social camera अभी ऑन हो गया है, आप देख सकते हैं ऊपर साइड में लिखा हुआ है सोशल, तो ये आपको ऑप्शन मिलता है। इसमें आपको मिलता है इंस्टेंट शेयरिंग का ऑप्शन, जहां से आप ये देख सकते हैं प्लस का ऑप्शन है। इसमें आप अपने जो है फेसबुक, व्हाट्सएप, मैसेंजर, आप ये तीन चीजें जो है ऐड कर सकते हैं। जहां से लाइक मैं इसको फेसबुक को अपनी ऐड करता हूं। फेसबुक को ऐड करने के बाद में आपको जो है यहाँ पर जो है फेसबुक का लोगो मिल जाएगा। अब आप कोई भी पिक्चर जो है क्लिक करेंगे फ्रंट कैमरे से, रियर कैमरे से, तो वो इंस्टेंट जो है फेसबुक पे शेयर हो जाएगी। लाइक मैं आपको एक करके दिखाता हूँ, यहाँ पर मैंने एक पिक्चर क्लिक करी फेसबुक पे और ये इंस्टेंट जो है शेयर हो गई। आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है मेरी फेसबुक आईडी लॉगिन है और ये दिखा रहा है यहाँ पर आपकी सक्सेसफुल अपलोड हो गई है, लेकिन अभी तक ये ड्राफ्ट में सेव है। आप यहाँ पर जो है अगर पोस्ट पे क्लिक करेंगे तभी ये फेसबुक पे आपकी जो है फोटो शेयर हो जाएगी। तो ये था यहाँ पर इंस्टेंट शेयरिंग का ऑप्शन। अभी मैंने ये फोटो जो है फेसबुक पे शेयर की थी और आपको अगर यहाँ पर व्हाट्सएप पे किसी को शेयर करनी हो तो आप व्हाट्सएप पर भी शेयर कर सकते हैं। ऐड पे क्लिक करके यहाँ पर आप व्हाट्सएप मैसेंजर पर भी जो है आप शेयर कर सकते हैं। मैक्सिमम आप कितने यहाँ पर ऐड कर सकते हैं तो आपको बता दूं मैक्सिमम आप यहाँ पे जो है पांच कॉन्टैक्ट या पांच फेसबुक अकाउंट जो है आप ऐड कर सकते हैं। तो ये है यहाँ पर इंस्टेंट शेयरिंग का ऑप्शन सोशल मीडिया में, शायद वो चीज आप नहीं जानते हो। इसी के साथ में social camera में आपको एक और ऑप्शन मिल रहा है। जैसे ही मैंने फोटो कैप्चर करी, लाइक मैं यहाँ पर एक फोटो कैप्चर कर रहा हूँ, फोटो कैप्चर करने के बाद में आपको जो है फोटो यहाँ पर मिल जाएगी। उसके बाद में आपको यहाँ पर जो है डायरेक्ट शेयरिंग का ऑप्शन भी मिलता है, डायरेक्ट आप यहाँ से शेयर कर सकते हैं, आपको गैलरी में जाने की जरूरत नहीं है। इसके बाद में आपको यहाँ पर जो है दो ऑप्शन मिलते हैं नीचे की साइड में, इफेक्ट्स, आप अपने अकॉर्डिंग जो है इफेक्ट्स को यूज कर सकते हैं और मैं अभी यहाँ पर जो है नॉर्मल इफेक्ट यूज कर रहा हूँ। और उसके बाद में यहाँ पर राइट करके आप स्टिकर भी आप यहाँ पर जो है यूज कर सकते हैं।
आपको जो है ये स्टिकर्स मिल जाते हैं जो कि इंडियन स्टिकर्स है। आप किसी भी की फोटो कैप्चर करके स्टिकर को यूज कर सकते हैं जो कि इंडियन स्टिकर्स कहलाते हैं। तो ये जो है स्टिकर्स आपको जो है social camera के मोड्स वाले फोन में जो है मिलने वाले हैं। इसी के बाद हम देखते हैं यहाँ पर आपको जो है आइकन दिख रहा है फोटो कैप्चर करने वाला, उसके बाद में ऑप्शन है यहाँ पर लोकेशन का। इस वाले फीचर को सैमसंग ने नाम दिया है जियो लाइक के नाम से, जिसपे हम क्लिक करते हैं आपको सिंगल टच करना है, आपको अपनी लोकेशन जो है आ जाएगी कि आप इंडिया में है। रिसेंटली यहाँ पर जो है राजस्थान भी आ गया क्योंकि मेरी यहाँ पर जो है लोकेशन ऑन है। उसके बाद में यहाँ पर आप लॉन्ग प्रेस करेंगे, यहाँ पर आपको जो है नियर बाय प्लेसेस आपको जो है बता देगा। इसका मीन्स it means आप यहाँ पर कहीं घूमने जाते हैं, किस कहीं भी आप घूमने जाते हैं तो आपको 100 टू 500 मीटर आप यहाँ पर सर्च कर सकते हैं कि नियर बाय कौन-कौन से रेस्टोरेंट है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ऑप्शन है फूड का, ड्रिंक्स का, कॉफ़ी, शॉपिंग, आर्ट्स का ऑप्शन है। ये ऑप्शन आप नियर बाय 500 मीटर तक सर्च कर सकते हैं कि यहाँ पर जो है नियर बाय कहाँ कहाँ फूड, ड्रिंक और यहाँ पर रेस्टोरेंट वगैरह आपको कहाँ मिल सकता है। तो ये जो ऑप्शन है सैमसंग ने बहुत अच्छा ऑप्शन दिया है जिसका नाम रखा है जियो लाइक। तो सोशल कैमरे में आपको जो है इतने सारे ऑप्शन देखने को मिल पाते हैं। और इसके अलावा अब हम बात करते हैं सेकंड फीचर की। तो आप देख सकते हैं सैमसंग ने जो है recently launch Samsung J7 Max और J7 Pro में जो है इस तरीके का कुछ यूआई जो है देखने को दिया है। यहाँ पर आपको जो है S8 में भी सेम यही यूआई मिलता है। तो अगर आपको होम बटन लाना हो तो आप क्या करेंगे, तो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर जो है हम जाएंगे, यहाँ पर थ्री डॉट्स आपको जो है कॉर्नर में दिख रहे हैं, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में आपको ऑप्शन मिलता है सेटिंग का। सेटिंग में जाने के बाद आपको मिलेगा ऐप्स बटन। ऐप्स बटन में जाने के बाद में यहाँ पर दो ऑप्शन मिलते हैं, show apps button, hide apps button. अभी ये जो है ऐप्स बटन हाइड है तो हम कर देते हैं शो ऐप्स बटन, जिसमें मैं क्लिक करके इसको अप्लाई कर देता हूँ। अप्लाई करने के बाद में आप देख सकते हैं कि आपको जो मेन्यू का की है वो आपको होम स्क्रीन पे देखने को मिल जाएगा, जिससे कि हमें कंफ्यूजन नहीं होगा। पुराने वाले यूआई में अगर हमें यूज़ करना है तो हम इस तरीके से ईजिली यूज़ कर सकते हैं। और अब हम बात करते हैं थर्ड हिडन फीचर की, जो कि है मल्टी विंडो। मल्टी विंडो एक नया फीचर नहीं है, मल्टी विंडो एक बहुत टाइम से पुराना फीचर है। लेकिन यहाँ पर हम पहले करते थे एक ही विंडो पे दो विंडो यूज, जिसको हम बोलते थे मल्टी विंडो। लेकिन अगर हम एक ही विंडो पे चार से पांच विंडो यूज करें तो आपको कैसा फील होगा, तो वही आज हम करने वाले हैं। जैसे कि ये ओपन है यहाँ पर ऑलमोस्ट पांच एप्लीकेशन, जिस पे हम क्लिक करते हैं आपको यहाँ पर जो है लॉन्ग प्रेस करना होगा, आपको नीचे की तरफ जो है ड्रैग करना होगा और इस तरीके की जो आपकी जो है विंडो क्रिएट हो जाएगी। तो ये है, हम इसको यहाँ पर जो है आपको तीन ऑप्शन मिल रहे हैं, इसको आ, मतलब मिनिमाइज करने को एप्लीकेशन, एप्लीकेशन को लार्ज करने के लिए और क्रॉस करने के लिए। हम करते हैं अभी इसको मिनिमाइज। मैंने यहाँ पर जो है मिनिमाइज कर दी है, आप देख सकते हैं यहाँ पर एक आइकन क्रिएट हो गया। और साथ में हम करते हैं इस दूसरे मैसेजेस को भी यहाँ पर मल्टी विंडो में कन्वर्ट करते हैं। मैंने कर दिया ड्रैग, तो यहाँ पर आप इस तरीके से जो है मल्टी विंडो भी यूज कर सकते हैं। तो ये है आपको मल्टी विंडो का ऑप्शन जो है बेस्ट ऑप्शन देखने को मिल रहा है। और इसका बेनिफिट ये है, अगर आप ब्राउजिंग करते हैं, ब्राउजिंग करते टाइम पे आप इसको मिनिमाइज कर देते हैं तो जहां से हमने ब्राउजिंग छोड़ा था वह वहीं से ब्राउजिंग जो है स्टार्ट होगा। तो ये एक आइकन सा क्रिएट हो जाता है जहां पे हमने छोड़ा था उसको हम इस तरीके से जो आइकन क्रिएट कर सकते हैं।
तो ये आपको मल्टी विंडो का जो है ऑप्शन बेस्ट आपको देखने को मिलने वाला है Samsung Galaxy J7 Pro के अंदर। और फोर्थ हिडन फीचर की हम बात करते हैं तो वो रहता है डुअल मैसेंजर। अगर आप कोई भी सोशल मीडिया साइट यूज़ करते हैं, यहाँ पर आपको जो है मल्टीपल अकाउंट होते हैं, तो आपको यूज़ करने के लिए थर्ड पार्टी एप्लीकेशन डाउनलोड करने की जरूरत पड़ती थी। लेकिन अब आपको यहाँ पर J7 Pro में आपको थर्ड पार्टी एप्लीकेशन डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है। जहाँ से आप क्लिक करेंगे आपको एडवांस फीचर में आपको मिलेगा सेटिंग में, सेटिंग में एडवांस फीचर के जाने के बाद में आपको मिलेगा डुअल मैसेंजर का ऑप्शन। लाइक यहाँ पर जो है मेरे पास फेसबुक और स्काइप दो यहाँ पर सोशल नेटवर्क साइट अवेलेबल है, जहाँ से मैं इसको करता हूँ फेसबुक मेरे डुअल अवेलेबल है और यहाँ पर मैं इसको भी कर देता हूँ स्काइप को भी। लाइक यहाँ पर जो है फेसबुक और स्काइप जो है दो अवेलेबल मैंने कर दिए हैं यहाँ पर मल्टीपल अकाउंट में। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है सेकंड वाली एप्लीकेशन है फेसबुक और स्काइप, जो कि सेकंड विंडो पे क्रिएट हो गई है और उसके बाद में यहाँ पर जो है डुअल मैसेंजर का जो है साइन बना हुआ है। लाइक ये जो हमें इंडिकेट करता है ये आपकी फर्स्ट वाली एप्लीकेशन नहीं है, ये सेकंड वाली एप्लीकेशन आपकी ये है डुअल मैसेंजर के साइन के साथ में, जहां पर हम मल्टीपल अकाउंट एक ही फोन में यूज कर सकते हैं। और इसके अलावा हम बात करते हैं फिफ्थ हिडन फीचर की, जो कि है बहुत ही सेफ्टी के लिए। अगर आपका फ़ोन जो है पॉकेट में रहता है, कोई कॉल आता है तो बाई चांस कभी कॉल आपका अटेंड हो जाता है, तो वही प्रॉब्लम सबके साथ में होती है। तो यहाँ पर आपको जो है ऑप्शन मिलने वाला है सेटिंग में। सेटिंग में जैसे ही आप जाएंगे, सेटिंग में जाने के बाद आपको मिलेगा डिस्प्ले का ऑप्शन। डिस्प्ले में ऑप्शन में जाने के बाद में आपको मिलेगा नीचे की साइड में, मैं आपको दिखा देता हूँ, इंडिकेट कर देता हूँ, यहाँ पर आपको मिलेगा कीप स्क्रीन टर्न ऑफ। जैसे ही आप इसको ऑन करेंगे, इसको ऑन करने के बाद में आपका जो फोन है वो डार्क प्लेसेस पर रहेगा, तो आपका जो ये फोन है टच काम नहीं करेगा। तो ये जो है फीचर आपको बहुत बेस्ट मिलने वाला है, जो कि हम पहले की बात करते हैं तो हमें जो है Xiaomi में पॉकेट मोड के नाम से जो है मिलता था, लेकिन यहाँ पर जो है सैमसंग ने कीप स्क्रीन टर्न ऑफ के नाम से जो है दिया है। तो ये बिल्कुल जो है बेस्ट फीचर लगा है, जो कि कई बार हमारे साथ में ये प्रॉब्लम सिचुएशन हो सकती है। और अब हम बात करते हैं सिक्स्थ हिडन फीचर की, जो कि है GIF। हम किसी को भी व्हाट्सएप पे शेयर करते हैं GIF, तो हमें यूज़ करना पड़ता है व्हाट्सएप को, जहां से हम पहले GIF क्रिएट करते हैं और उसके बाद में यहाँ पर जो है सेंड करते हैं। लेकिन हम यहाँ पर जो है सैमसंग गैलरी के अंदर आपको खुद को ही ऑप्शन मिल जाएगा, जहाँ पर आप जो है GIF पहले क्रिएट कर सकते हैं, अपनी मेमोरी को यहाँ पर आप कैप्चर कर सकते हैं GIF के अंदर, और उसके बाद में आप जो है किसी को भी शेयर कर सकते हैं। लाइक मैंने यहाँ पर जो है एक वीडियो प्ले किया, आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं वीडियो प्ले कर रहा हूँ, और उसके बाद में आपको यहाँ पर जो है सैमसंग वीडियो वाले ऑप्शन में आपको मिलेगा GIF का ऑप्शन। जैसे ही मैंने इस पर क्लिक किया तो मैं यहाँ पर जो है छः सेकंड का जो है GIF क्रिएट कर सकता हूँ कहीं भी फ़ोन से। लाइक मैंने यहाँ पर क्रिएट किया छः सेकंड का, मैंने यहाँ पर जो है सेव किया। आप सेव करके आप इंस्टेंट किसी को भी शेयर कर सकते हो, जो कि हमें यहाँ पर कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ी और साथ में हमें जो है व्हाट्सएप का भी यूज़ लेना नहीं लेना पड़ा। तो ये ऑप्शन जो है आपको GIF का आपको फ़ोन की गैलरी में ही आपको जो है देखने को मिलने वाला है।
और अब हम बात करते हैं सेवन्थ हिडन फीचर की, जो कि है एस सिक्योर फोल्डर, जहां पर आप देख सकते हैं सिक्योर फोल्डर आजकल सारे ही सैमसंग जे सीरीज में आपको जो है देखने को मिलने वाला है। आपको सबसे पहले इसके अंदर यूज करना पड़ेगा सैमसंग अकाउंट, आपको लॉगिन करना होगा सैमसंग अकाउंट। उसके बाद में आपको यहाँ पर जो है एक न्यू ऑप्शन आपको देखने को मिलता है, जहाँ पे आप अपने जो है सिक्योर फोल्डर को लॉक भी कर सकते हैं डायरेक्टली। जैसे मैंने यहाँ पर जो है लॉक कर दिया है। पहले यहाँ पर जो है लॉक ऑप्शन का आपको पैटर्न लॉक मिलता था, और आप फिंगर लॉक भी आप इसमें यूज कर सकते हैं। उसके अलावा हम बात करते हैं आप एप्लीकेशन को यहाँ से डायरेक्टली शॉर्टकट ऐड भी कर सकते हैं, जो कि आपको मेन अकाउंट में जो आपकी एप्लीकेशन है। और उसके बाद में आप यहाँ पर जो है अपनी फाइल्स को भी ऐड कर सकते हैं अपने सिक्योर फोल्डर के अंदर। और इसके अलावा आप यहाँ पर जो है एप्लीकेशन को एडिट भी कर सकते हैं, आप इसको रिमूव भी कर सकते हैं और इसको आप शॉर्टकट भी क्रिएट कर सकते हैं अपने मेन स्क्रीन अकाउंट पे। जैसे ही मैंने यहाँ पर लाइक कॉन्टैक्ट को जो है मैंने शॉर्टकट क्रिएट कर रहा हूँ, तो यहाँ पर जो है मेन स्क्रीन पे शॉर्टकट अकाउंट जो है क्रिएट हो गया है। लेकिन यहाँ पर जब मैं इसको अनलॉक करूँगा तो वो मुझसे वही पैटर्न या पासवर्ड मांगेगा। तो ये ऑप्शन जो है आपको देखने को मिलने वाले हैं सैमसंग J7 Pro के साथ में। और इसके अलावा अब हम बात करते हैं एट्थ हिडन फीचर की। हम उसको एक हिडन फीचर नहीं बोल सकते, हम उसको बोल सकते हैं एक बेस्ट फीचर है जो कि गेमर्स के लिए है। हम जाएंगे, आपको यहाँ पर मिलता है मेन्यू के अंदर गेम लॉन्चर का ऑप्शन। जैसे ही हम इसको ऑन करते हैं, ऑन करने के बाद में आपको यहाँ पर जो है कुछ सेटअप मांगेगा, सेटअप करना पड़ेगा और उसके बाद में I agree and to start करना पड़ेगा। और स्टार्ट करने के बाद में आप देख सकते हैं आपके जो भी फोन्स में जो गेम्स हैं सारे ही गेम लॉन्चर के अंदर आपको इंडिकेट कर देगा। आप अपने अकॉर्डिंग जो है यहाँ पर एप्लीकेशन को ऐड भी कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज कर सकते हैं एप्लीकेशन को, फाइंड कर सकते हैं अपने न्यू गेम के लिए। आप मतलब यहाँ पर जो है आपके जिस तरीके की गेम जो आपको यहाँ पर आप प्ले करते हैं उस अकॉर्डिंग आपको जो है यहाँ पर फाइंड का ऑप्शन दे देगा। इट मीन्स सबको सजेस्ट करेगा कि आप ये वाला गेम भी आप खेल सकते हैं। तो ये फीचर जो है आपको गेम लॉन्चर के अंदर एक अच्छा फीचर आपको मिलने वाला है। और यहाँ पर एक अच्छा ऑप्शन है गेमर्स के लिए, गेम जो है एक ही फोल्डर में आपको जो है देखने को मिल जाएगा। मतलब मेन्यू से आपको गेम जो है नहीं मिलेगा, आपको सारे गेम्स जो है एक ही फोल्डर में देखने को मिल जाएंगे। और इसी के साथ में हम बात करते हैं गेम लॉन्चर में। जैसे आप कोई भी जो है गेम प्ले करते हैं तो गेम प्ले करने के साथ में आपको यहाँ पर जो है ऑप्शन मिलता है टूल्स का। वन बाय वन देख लेते हैं कि कौन सा जो है फीचर आपको देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पर आपको मिलता है नो अलर्ट ड्यूरिंग गेम्स, यहाँ पर कोई भी आपको अलर्ट नहीं मिलेगा गेम के खेलने के साथ में। सेकंड आपको मिलता है लॉक रिसेंट एंड बैक की, मतलब अपनी रिसेंट की और बैक की को लॉक भी कर सकते हैं। इसके अलावा आपको ऑप्शन मिलता है स्क्रीन टच लॉक, आप इसको स्क्रीन जो टच लॉक है उसको भी आप लॉक कर सकते हैं। साथ में आपको मिलता है स्क्रीनशॉट का ऑप्शन, आप अपने गेम जो प्ले कर रहे हैं उसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। और सबसे बेस्ट ऑप्शन मिलता है रिकॉर्डिंग का, जहां से आप कोई भी जैसे गेम प्ले कर रहे हैं और अगर आप उसको रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो आप उसको ईजिली रिकॉर्ड भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आप अपने फ्रेंड्स के साथ में कॉम्पिटिशन कर रहे हैं तो आप उसको रिकॉर्ड करके ईजिली शेयर भी कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स के साथ में।
तो ये जो है ऑप्शन गेम लॉन्चर्स के में आपको साथ में अच्छा मिलने वाला है, जो कि गेमर्स के लिए, जो गेम का शौक रखते हैं उनके लिए बहुत ही अच्छा फीचर है ये। तो ये थे Samsung J7 Pro के कुछ हिडन फीचर या फिर हम बोल सकते हैं कुछ बेस्ट फीचर। तो ये था आज की वीडियो में, उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। तो लाइक कीजिएगा इस वीडियो को, शेयर कीजिएगा इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ में, रिलेटिव के साथ में, और कमेंट कीजिएगा कि आपको क्या इस फोन में अच्छा लगा या फिर आपको जो है इन फीचर बताए गए फीचर में से कौन सा जो फीचर आपको बेस्ट लगा। तो प्लीज आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस बटन पर क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियोस का अपडेट जो है देखने को मिल जाएंगे। तो आज की वीडियो को इतना ही मिलता है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। मिलते हैं ऐसे किसी अगली वीडियो में।